हेलो एवरीवन मैं हूँ सचिन और आप सबका बहुत-बहुत स्वागत है मेरे इस यूटूब चैनल पर जहां हम सीख रहे हैं सब्सक्राइब चैनल पर यहां पर यहां पर पहले मैं रिसोर्स में जा रहा हूं और यहां पर इस फाइल का नाम मैं रख रहा हूं counter और यह मेरा एक class component होगा इसलिए मैं यहां पर c a ls class दे दे रहा हूं and dot js तो अब यहां पर मेरे को class component बनाने के लिए shortcut मेरे क्या लिखना पड़ेगा rcc अगर मैं लिख के tap दबा दूँगा तो मेरा class component का जो basic लिखना रहता code वो आ जाएगा ठीक है और उसके बाद में यह extension के दुवारा आ रहा है और जिसके बारे में मैंने आप लोगों को बताया है previous class में ठीक है तो अब यहां पर मेरे को क्या करना है कि इसका state set करना है अब class के अंदर में state कैसे set करते हैं हम लोग यहां पर हम लोग constructor बनाते हैं देन bracket open close और यहां पर हम लोग POPF pops pass करते हैं उसके बाद में फिर कली bracket open होता है और इसके अंदर में फिर हम लोग super keyword लेते हैं और फिर यहां पर हम लोग state का नाम देते हैं जैसे अभी फिलाल हम लोग एक count नाम का state set करना चाहते हैं जिसका value initial value जो होगा जीरो होगा ऐसा हम लोग रखना चाहते हैं अब यह जो state का value है यह हम लोग change भी करवाना चाहते हैं और इसको हम लोग किस प्रकार से change करवाएंगे एक button के तुर change करवाएंगे तो एक काम करते हैं यहां पर जो डीव है हमारा इसके अंदर मैं यहां जा रहा हूं और यहां पर मैं क्या करूंगा एक button बना लूँगा और यहां पर on click event के थुरू एक function हम लोग बनाएंगे जिसको हम लोग call करेंगे और उसके बाद में फिर यहां पर इस button में मैं एड लिख दे रहा हूं और यहां पर function जो हम लोग बनाएंगे उस function का नाम हम लोग देंगे डिस.increase इस.increase नाम का एक हम लोग function बनाने वाले सिर्फ इंक्रीज नाम का बनाएंगे और यह class है तो उसको call करने के लिए इस keyword का यूज करना होता है उसके बाद यहां पर मैं paragraph टैग ले रहा हूं और यहां पर मैं लिख रहा हूं count और उसके बाद में जो इसका वैल्यू है न दीस डॉर्ट मतलब हमारा count का जो value है उसके लिए यह वाला की लिखना होता है इनिशली इसका value क्या है जीरो है तो यहां पर यहां पर यह जीरो दिखाएगा इसके अंदर में हम लोग लिखेंगे इस.setState, then bracket open close और इसके अंदर में फिर यहाँ पे एक function में ले रहा हूं, तो इस प्रकार से bracket open close, then curly bracket, यहाँ पे हम लोग को state लिखना होता है, state, और उसके बाद यहाँ पे हम लोग क्या करेंगे, cout count, और उसके बाद में यहाँ पे मैं लिख दूँगा, state.to unt count plus one, ठीक है, तो state का value क्या हो जाएगा, हर बाद जैसे इस function को call के जाएगा, तो उसमें एक value increase हो जाएगा, increment होगा, ठीक है न, तो अब इसको हम लोग देखना चाहते है, तो उसके लिए मैं यहाँ पे जा रहा हूँ, app.js में और app.js में यहाँ पे देखिए, उस component को हम लोग call करेंगे, जो component हम लोग बनाये थे, तो यहाँ पे जो हमारे दूआरा component बनाया गया है, उ अब इसको मैं already run करके रखा हूँ, आप सबको पता ही होगा, अगर आप huge state देख रहे हैं, तो react का app को start करने के लिए npm start लिखा जाता है, तो ऐसे लिख के मैंने browser में already इसको open करके रखा है, मैं आपको यहाँ दिखा देता हूँ, यह browser है हमारा, यहाँ पी यह खुला हुआ और देखे हमारे द्वारा जो बनाया गया class component हो यहाँ पर आपको नजर आ रहा होगा, तो यहाँ add में जैसे मैं click करूँगा, तो देखे हमारा counter का value, जो count का value जो है, वो बढ़ रहा है, ठीक है न, तो यह तो अभी हम लोग क्या किये थे, यह हम लोग class component में यह सारा काम किय स्टेट किये थे, मगर अगर आप react का basic part जो मैंने दिखाया है, day one से लेके day nine तक, वहाँ पर एक चीद आप गौर करिएगा, कि जब भी हम लोगों को state का जरुवत होता था, तो हम लोग class component बनाते थे, तो क्योंकि functional component में हम लोग state को set नहीं करते थे, कर सकते, तो अभी क्या होता है, hook के द्वारा हम लोगों को मिलता है, आपका huge state और huge state के द्वारा क्या कर सकते हैं, कि हम लोग functional component में भी state को set कर सकते हैं, और his state का use कर सकते हैं, तो उसके लिए मैं यहां पे क्या करूँगा, देखे, मैं यहां यहां जा रहा हूँ, और यहां पे new में, click कर रहा और सेम यही चीज हम लोग करेंगे बट इस टाइम हम लोग functional component बनाएंगे यहां पर मैं function.js लिख रहा हूं और उसके बाद functional component के लिए rcf लिखना होता है और टैप तो यह देखिए functional component एक बन गया अब इस functional component में मेरे को state set करना है वो मैं कैसे करूँगा भई तो उसके लिए मेरे को यहां पर एक चीज इंपोर्ट करवाना होगा यहां कॉमा देखे यहां कलीभ्रेकट open close यहां पर मेरे को जरुवत पड़ेगा यूज state का ठीक है तो यहां पर मैंने यूज state को import करवा लिया कहां से भी react से और अभी यहां पर क्या होगा यहां पर मेरे को const keyword लिखना होगा और यहां पर एक array के द्वारा हम लोग दो टो वैल्यू लेंगे दो variable हम लोग declare करेंगे एक का नाम हम लोग यहां पर count देंगे और दूसरा का हम हम लोग यहां नाम देंगे set count मतलब जो भी variable लिखेंगे ना उसके आगे में आपको यहां पर set लिखना है उसके बाद equal to और उसके बाद में यहां पर use state bracket open close अब यह क्या होगा यह हमारा count का initial value हो गया जैसे देखें यहां पर हम लोग this dot state लिखेते और count देके यहां पर 0 लिखेते ना उसी प्रकार से अभी यहां पर क्या हुआ कि हम लोग यहां count लिखे set count लिखे और huge state यहाँ पर जो 0 लिख दिये है तो इसका value initial value क्या हो जाएगा initial value आपका 0 हो गया किसका count का अब यहाँ पर क्या चाहिए यहाँ पर मेरे को इसको print भी करवाना है और एक button के through एक function को call करवाएंगे जिससे मेरा count का value change हो सके यहाँ यहाँ पर मैं paragraph टैग ले ले रहा हूं और उसके बाद यहाँ पर c eo u n t count क्लिक रहा हूं और यहाँ पर फिर कली ब्रकेट open close और फिर यहाँ पर वो जो variable हम लोग यहाँ पर दिये थे count उसको मैं यहाँ लिख दूँगा उसके बाद में यहाँ यहाँ पर मैं क्या कर रहा हूं देखिए एक बटन में यहाँ पर बना रहा हूं और इस बटन में मैं लिख रहा हूं add और इस बटन के अंदर एक event के थुरू हम लोग function को call करवाएंगे और वो event कौन सा होगा हमारा on click और जो function का हम लोग call करेंगे उसका नाम मैं यहां पर दे रहा हूं increase नाम का function हम लोग बनाएंगे तो यहां से मैं इस increase को copy कर रहा हूं और उसके बाद में यहाँ पर फंकशन बनाएंगे ऊपर में तो function class component के अंदर फंशन मनाने के लिए हम लोग को पहले तो कौस की लिखना होता है उसके बाद में यहां पर function का नाम क्योंकि एक arrow function में बना रहा हूं regular function होता तो direct हम लोग क्या करते function keyword लिखते उसके बाद function का नाम देते और bracket open close करते विए यहां पर हम लोग बोलेंगे count plus one इसका मतलब क्या होगा कि जब भी यह function को उसके द्वारा हम लोग call करेंगे तो यह जो हमारा count का state है मतलब यह 0 है तो इसको set कर देगा one two three four इस तरह से update वो करते जाएगा ठीक है अब इसको हम लोग कहां दिखाना चाहते है इसको हम लोग app.js में ले जाना चाहते है तो app.js में हम लोग जाएंगे और यहां पर हम लोग क्या करेंगे यहां पर हम लोग c o u n t count function देखे counter function मैंने यह लिखा है इसको मैं tap दबाऊंगा तो उपर बे देखेगा यह import हो चुका है और अगर मैं आपको फिर से लेके जाओ यहां ब्राउजर में तो आप देखे दो दिख रहा है एक हमारा class से आ रहा है और एक हमारा function से आ रहा है मगर बोद जो है वो similarly काम कर रहा है तो आप समझी गया होंगे कि यूज स्टेट का हम लोग जो काम है वो सिर्फ इतना ही होता है कि functional component में उसके द्वारा हम लोग state को set कर सकते हैं तो आई होब कि आप सब को मेरा यह आज का class पसंद आया होगा अगर आज का class पसंद आया हो तो मेरे इस वीडियो को like करिएगा और मेरे चैनल को subscribe करना मत बूलिएगा